भारत की सेंचुरियन टेस्ट में हार हुई, जिस ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान का टेस्ट मैच जो चल रहा था, और तो ये कहना गलत नहीं होगा कि कहीं ना कहीं Indian cricket का मजाक उड़ रहा है और वो मजाक आप क्या कहें ऑस्ट्रेलिया तक पहुंच चुका है। आप micheal vaughan इंग्लैंड के कप्तान,
हमारे ऊपर एक तरीके से ताना दिया जा रहा है, एक तरीके से हमको सवाल किया जा रहा है। micheal vaughan ने जो हमें किया है कि
उन्होंने कह सकते हैं कि ज्यादा मजाक उड़ाया, हालांकि से भी भारतीय जो cricket सिस्टम उसके प्रोफेशनल सेटअप का भी मजाक उड़ाया। और ये
तो पिछले 10 सालों में हमने कुछ भी नहीं जीता। 2017 में चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान जीता हुआ था, सारे देश जीत गए, पाकिस्तान जीत गया, लेकिन इंडियन टीम कभी कुछ नहीं जीती। कि हमारे पास आईपीएल जैसी लीग भी है जिस इतने बड़े-बड़े स्टार प्लेयर्स होने के बावजूद इतनी।
क्या Indian cricket की हालत ऐसी हो गई है कि इस तरीके का मजाक उड़ाया जाए Indian cricket का? हर एक Indian cricket फैन को ये चीज चुभी भी है। तो
दोस्तों, जैसे कि आपने हाइलाइट्स में देख ही लिया है, चंद सेकंड के बाद हम मुकम्मल वीडियो की जानिब भी चलेंगे। ऑस्ट्रेलिया के मशहूर खिलाड़ी micheal vaughan ने पाकिस्तान और भारतीय cricket टीम के हवाले से एक रद्द-अमल का इजहार किया है। लाइव शो में उन्होंने भारतीय cricket टीम पर काफ़ी सवाल खड़े किए कि इतना बड़ा बोर्ड, इतनी बड़ी आईपीएल, उसके बावजूद भारतीय टीम पिछले दस साल से कोई टूर्नामेंट नहीं जीती, जबकि पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी जीता। उसके अलावा जो हालिया जो बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच खेला गया, पाकिस्तान ने कदरे बेहतर खेल का मुजाहरा किया, लेकिन भारतीय cricket टीम तीन दिन के अंदर ही साउथ अफ्रीका के खिलाफ ढेर हो गई। इस हवाले से हम देखेंगे भारतीय मीडिया क्या कुछ कह रहा है।
भारत की सेंचुरियन टेस्ट में हार हुई जिसके बाद सवाल काफी उठे, लेकिन उसके बाद ये कहना गलत नहीं होगा कि कहीं ना कहीं Indian cricket का मजाक उड़ रहा है और वो मजाक आप क्या कहें ऑस्ट्रेलिया तक पहुंच चुका है। आप पीछे तस्वीर भी देख रहे होंगे, ऑस्ट्रेलिया में बैठे पैनल फॉक्स cricket पर, और उस पैनल में कुछ लेजेंडरी क्रिकेटर्स भी थे। micheal vaughan इंग्लैंड के कप्तान, उन्होंने कह सकते हैं कि ज्यादा मजाक उड़ाया, हालांकि micheal vaughan का भी समझ में नहीं आता और उनको इस तरह के आज जो बात उन्होंने कही है उस बात में अगर आप सुनेंगे तो आपको दम भी नजर आएगा और आप भी मानेंगे कि बात तो वो सही कर रहे हैं और मजाक जो उड़ा रहे हैं, क्या Indian cricket की हालत ऐसी हो गई है कि इस तरीके का मजाक उड़ाया जाए Indian cricket का। साथ में उनके थे मार्क वॉ, एक और लेजेंडरी क्रिकेटर, और जिस तरीके से आप बात करते हैं कमेंट्री की तो बड़ी ही दमदार वॉइस वहां पर है। तो इनका डिस्कशन चल रहा था ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान का टेस्ट मैच जो चल रहा था, और तो उस दौरान जिक्र हुआ सेंचुरियन टेस्ट का। सेंचुरियन टेस्ट का स्कोर कार्ड आता है, सेंचुरियन टेस्ट का स्कोर कार्ड जब दिखाया जाता है तब micheal vaughan ये डिस्कशन शुरू करते हैं और पूछते हैं मार्क वॉ से कि क्या लगता है आपको ये Indian cricket में क्या प्रॉब्लम है, क्या आपको लग रहा है कि सबसे ज्यादा अंडर परफॉर्मिंग टीम है? ये जो पैनल चल बैठा हुआ था इनका आपस में डिस्कस करता है और बात करते करते ही ले आते हैं कि क्या आपको लगता है। तो उसके बाद जो है मार्क वॉ इनसे कहते हैं कि आप बताइए आपको क्या लगता है, किस तरीके से लगता है। तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि इन्होंने कुछ जीता ही नहीं है, यानी कि भारतीय टीम ने बीते कुछ टाइम में कुछ जीता ही नहीं है, ये एक बहुत underachieving साइड है, वो कुछ जीतते ही नहीं है, साफ तौर पर ऐसे शब्द थे। और आपस में थोड़ा सा फिर ये पूछते हैं micheal vaughan की आखिर बार कब था कि जब भारतीय टीम कुछ जीती थी। जितना भी उनके पास टैलेंट है, जो भी उनके पास स्किल सेट है, लेकिन अगर आप पिछले कुछ वर्ल्ड कप्स देखेंगे, पिछले कुछ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप्स देखेंगे, तो उन्होंने कुछ नहीं किया है। हालांकि इसमें यह फैक्ट जरूर है कि भारत ने सेमीफाइनल, फाइनल यहां तक जगह जरूर बनाई, लेकिन वाकई में अगर आप देखेंगे अचीवमेंट के नाम पर जहां पर कंपटीशन इतना कम हो चुका है, दो या तीन टीम्स आपकी कॉम्पिटिटिव होती हैं, तो वो उन्होंने कहा कि बट वो कहीं पर नहीं रही आसपास। वो एक अच्छी टीम है, बहुत ज़्यादा टैलेंट है, लेकिन जितना भी टैलेंट और रिसोर्सेज उनके पास हैं उनको लगता है कि उसके साथ उन्होंने जस्टिस नहीं किया और वो बहुत कुछ ज़्यादा जीतते नहीं हैं। इसके बाद जो है मार्क वॉ ने इसमें एक चीज़ ऐड भी करी। उन्होंने कहा कि बिल्कुल आपने सही बात कहा कि वो साल भर तो जीतते हैं, लेकिन जो बड़े गेम्स होते हैं वो वहां पर नहीं जीतते। वर्ल्ड कप का उन्होंने उदाहरण दिया कि वर्ल्ड कप में इंडिया बहुत ज़बरदस्त खेल रही थी जब तक कि हमने उनको हरा कर वर्ल्ड कप में उनसे वर्ल्ड कप न छीन लिया, तो उन्होंने ये चीज़ वहां पर करी। तो ये कुछ कुछ चीज़ें थी जिस पर हम बात करें लगातार। तो उसी दौरान जो है मार्क होवर्ड, अब ये तो एक पहलू हो गया जहां पर परफॉर्मेंस पर मजाक उड़ा। अब आप थोड़ा सा कह सकते हैं कि प्रोफेशनल सेटअप पर भी किस तरीके का उन्होंने तंज कसा वहां पर। मार्क होवर्ड जो कि प्रेजेंटर हैं ऑस्ट्रेलिया में और भारत भी आते हैं कमेंट्री के लिए, अभी भी आए थे, उनके व्लॉग्स भी बड़े फेमस होते हैं सोशल मीडिया पर। तो उन्होंने कहा कि अगर ये क्लिप्स कहीं इंडिया में जाएं तो मैं तो ये कहूंगा कि इंडिया एक अच्छी टीम है। उसमें मार्क वॉ कहते हैं कि मुझे लगता है कि अब micheal vaughan की छुट्टी होने वाली है, यानी कि उन्होंने इस तरह की ओपिनियन अपनी रख दी है कि अब उन्हें इंडिया में काम नहीं मिलेगा, तो अब आप क्या करिए, अब आप मुझे काम दीजिएगा। तो कुछ इस तरीके से भी भारतीय जो cricket सिस्टम उसके प्रोफेशनल सेटअप का भी मजाक उड़ा। और ये काफ़ी बारी चीज़ें पहले भी हो चुकी हैं। इवन कुछ इंडियन कमेंटेटर्स के साथ भी उन्होंने जब अपनी ओपिनियन एक्सप्रेस करी और वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी भारतीय टीम के खिलाफ जाती थी, उनकी छुट्टी कर दी गई है पास्ट में। अगर आप लोगों को पता हो तो आप comment सेक्शन में ज़रूर दर्ज कर सकते हैं वो चीज़। तो कुछ इस तरीके से भारतीय cricket जो खेल ग्राउंड पर खेला जाता है उसका भी मजाक उड़ा। और जो हम एक कह सकते हैं कि जो सेटअप है जहां पर कमेंटेटर्स, एक्सपर्ट्स उस तरीके की बातें होती है, तो उन्होंने ये भी इशारों इशारों में कहा कि अगर आपको इंडिया में काम करना है तो इंडिया की वाहवाही करो, इंडिया की तारीफ करो। कहीं ना कहीं भारत में सिस्टम यही चाहता है कि इनके बारे में अच्छी अच्छी चीजें बोलो। तो सवाल खड़े होते हैं Indian cricket सिस्टम पर। जिम्मेदारी अब है राहुल द्रविड़, रोहित शर्मा पर, एटलीस्ट ये टेस्ट मैच जो आखिर बचा हुआ है साउथ अफ्रीका में, वहां पर वापसी करें, सीरीज बराबरी करें। और उसके बाद जो एक और बड़ी चीज है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, अभी तस्वीर साफ नहीं है, लेकिन शायद इस तरीके का मजाक बनना तभी बंद होगा जब हम एक आईसीसी की ट्रॉफी जीतेंगे। और ये जो बातचीत हुई है सोशल मीडिया पर, फैंस कह भी रहे हैं कि शायद हम डिजर्व यही करते हैं जिस तरीके का हमारा परफॉर्मेंस रहा बीते कुछ सालों में, लेकिन हर एक Indian cricket फैन को ये चीज़ चुभी भी है। तो आप बताइए comment सेक्शन में आपकी इस पूरे मुद्दे पर राय क्या है। वीडियो और इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक भी करें, शेयर भी करें, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें।
टीम इंडिया पिछले 10 सालों से कोई भी आईसीसी ट्रॉफी नहीं जीत पाया है। इंडिया के अलावा अगर हम बात करें तो बाकी के कई सारे देशों ने आईसीसी ट्रॉफीज पर अपना हाथ आजमाया और आईसीसी ट्रॉफी को पाया, बट टीम इंडिया ही एक ऐसी टीम है जो इतना टैलेंट होने के बावजूद, इतने बड़े-बड़े स्टार प्लेयर्स होने के बावजूद, इतनी एक्सपीरियंस साइड होने के बावजूद कभी भी कोई भी आईसीसी ट्रॉफी नहीं जीत पाई है। अगर हम 2014 से चलें, 2013 में इंडिया ने आखिरी बार आईसीसी ट्रॉफी जीती थी जब महेंद्र सिंह धोनी कप्तान थे, चैंपियंस ट्रॉफी हमने जीती थी। लेकिन अगर हम 2014 से चलें तो श्रीलंका जीत चुका है, ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप जीत चुका है, 16 की बात करें तो West Indies T twenty world cup जीता हुआ है। 2017 में चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान जीता हुआ था। 2019 में इंग्लैंड ओडीआई वर्ल्ड कप जीत गया। 21 की अगर आप बात करें तो 21 में ऑस्ट्रेलिया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत जाता है। 22 में इंग्लैंड टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत जाता है और 2023 में Australia one day international world cup जीत जाता है। और दो टेस्ट चैंपियनशिप हुई जहां पर हम दोनों में फाइनल पहुंचे, एक हमसे न्यूजीलैंड जीत जाता है, एक हमसे ऑस्ट्रेलिया जीत जाता है। तो पिछले 10 सालों में हमने कुछ भी नहीं जीता। इन शॉर्ट अगर हम बात करें तो टीम इंडिया के हाथ एक भी आईसीसी ट्रॉफी नहीं आई है। यह बात अब आप सोच रहे होंगे कि भाई हम सबको पता है, तो मैं स्पेशली ये बात क्यों बता रहा हूं। दरअसल ये बात कही है micheal vaughan ने और उसके पीछे का कॉन्टेक्स्ट क्या है वो आपको जरा बताता हूं मैं। ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच चल रहे दूसरे टेस्ट मुकाबले के दौरान micheal vaughan ने यह बात स्टीव वॉ से कही। अब यहां पर हमारे ऊपर एक तरीके से ताना दिया जा रहा है, एक तरीके से हमको सवाल किया जा रहा है, micheal vaughan ने जो हमें किया है कि आप 10 सालों से कुछ जीते नहीं हो और इंडिया को उन्होंने एक तरीके से underachieving साइड बता दिया है। अगर आप स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ें तो उस स्टेटमेंट में साफ शब्दों में लिखा हुआ है, जिस तरीके से micheal vaughan बोल रहे हैं, एन underachieving साइड। सही बात है, क्योंकि पिछले 10 सालों में सारे देश जीत गए, पाकिस्तान जीत गया, श्रीलंका जीत गया, वेस्ट इंडीज जीत गया, लेकिन इंडियन टीम कभी कुछ नहीं जीती। एक इंडियन टीम और एक साउथ अफ्रीकन टीम। अब अगर हम साउथ अफ्रीका से अपनी तुलना करने लग जाएं तो वाकई में हम फिर चोकर बन जाएंगे, बट पिछले 10 सालों में कभी भी हम जीते नहीं हैं। और micheal vaughan इसलिए भी ये बात बोल रहे हैं क्योंकि हमारे पास आईपीएल जैसी लीग भी है, जिस लीग से ढेर सारा टैलेंट निकल कर आता है, बट वो टैलेंट इस्तेमाल कहां हो रहा है भाई? उस टैलेंट की वजह से हमें ट्रॉफी क्यों नहीं मिल रही है? इस वजह से बाकी के लोग और ज्यादा सवाल Indian cricket के ऊपर करते हैं। आपको पता ही है कि भाई पिछले 10 सालों में हमने जो जो हारा है उसके पीछे वजह क्या रही। लेटेस्ट अगर आप देख लें, ओडीआई वर्ल्ड कप हमारी बैटिंग नहीं चली, बट कॉमन चीज एक है कि प्रेशर हमसे नहीं झेला जाता है। बट यहां पर ये जो micheal vaughan ने स्टेटमेंट दी है, है तो ये सही स्टेटमेंट, और हमसे सवाल पूछा है कि इतना सब कुछ होने के बावजूद, इतना स्किल सेट, इतना टैलेंट होने के बावजूद टीम इंडिया कभी क्यों नहीं जीता? पिछले 10 सालों में सबसे underachieving साइड बन के रह गई है अब Indian cricket टीम। तो दोस्तों आप micheal vaughan के इस स्टेटमेंट को कैसे देखते हैं?